So the next topic in this chapter is solution of an LPP. तो अब तक इस चैप्टर में हमने क्या-क्या देखा है, हमने रिवाइज किया है कि हमको कैसे लाइंस और इनइक्वेशंस प्लॉट करने हैं। फिर हमने फॉर्मुलेशन ऑफ LPP देखा कि अगर हमारे पास वर्ड प्रॉब्लम है तो उसको LPP में कैसे कन्वर्ट करते हैं, वो हमने देख लिया। अब जो लास्ट है और जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है सोल्यूशन कैसे ढूंढना है उस LPP का। तो जब हम सोल्यूशन बोलते हैं तब उसका क्या मीनिंग है, what are we trying to do by solving an LPP। So basically our aim is to find the value for x and y. जो हमने डिसीजन वेरिएबल्स डिफाइन किए थे उनका ही वैल्यू हमको ढूंढना है। Okay, so this is equal to what, that is our aim. Now to do this we have two methods. One is called as the graphical method and the second method is the simplex method. Okay, हमारे सिलेबस में सिर्फ ग्राफिकल मेथड से ही करेंगे, मतलब हमको ड्रॉ करना पड़ेगा और फिर उसी से सोल्यूशन निकालेंगे। जो रियल लाइफ प्रॉब्लम होता है उसमें कभी भी टू वेरिएबल्स नहीं होते, ज्यादा वेरिएबल्स होते हैं। एंड अगर इतने सारे वेरिएबल्स हैं तो उसका ग्राफ प्लॉट करना पॉसिबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर दो वेरिएबल है तो हम लाइन बनाते, राइट। जब हम तीन वेरिएबल के साथ डील करते हैं तो हमें को, हमको एक प्लेन बनाना पड़ेगा। अब प्लेन बनाने के लिए वो इजी नहीं है, आपको थ्री डायमेंशंस में प्लॉट करना पड़ेगा। तो वो तो थ्री के लिए है, उसके आगे तो प्लॉट करना पॉसिबल भी नहीं है। तो उस सब के लिए हमको क्या यूज करना पड़ता है, सिंप्लेक्स मेथड। सिंप्लेक्स मेथड बहुत ज्यादा सिमिलर है मेट्राइसिस के जैसे, ठीक है। तो अभी हमारे सिलेबस में तो हमको ये नहीं पढ़ना है, हमें सिर्फ ग्राफिकल मेथड पढ़ना है, पर फिर भी तुमको पता तो होना चाहिए कि नॉर्मल LPP को सॉल्व करने के लिए क्या यूज होता है, ठीक है। अभी, अ, हम कुछ टर्म्स देख ले लेते हैं तो जो हमारे, अ, सम्स में हमको हेल्प करेंगे। तो first thing is feasible solution. अभी इंग्लिश में फीजिबल का मतलब क्या होता है कि वो चीज जो, अ, की जा सकती है, जो पॉसिबल है। तो मैं ऐसे पूछूँगी किसी को, अगर मुझे कुछ काम देना है तो मैं पूछूँगी is it feasible for you to do this, मतलब क्या ये तुम्हारे लिए मुमकिन हो पाएगा, तुम्हारे पास इतना टाइम है क्या, तुम्हारे पास इतने पैसे हैं, उसको बोलते हैं फीजिबल, ठीक है। तो फीजिबल सोल्यूशन क्या होता है, वो सारे सोल्यूशन जो कंस्ट्रेंट्स को सेटिस्फाई करते हैं, ठीक है। तो, अ, विच सेटिस्फाई द कंस्ट्रेंट्स, जो हमारे कंडीशंस है उसको सेटिस्फाई करता है तो हम उसको फीजिबल सोल्यूशन बुलाते हैं।
ओके, तो तुमको याद है जब हम वो ग्राफ बना रहे थे और कलर कर रहे थे बीच में, तो वो जो हमें मिल रहा था उस एरिया में सारे जो पॉइंट्स थे, ऑल पॉसिबल पॉइंट्स एक्चुअली वो सब पॉसिबल है करना, क्योंकि तुम्हारे पास उतने पैसे हैं, तुम्हारे पास उतना टाइम है, तो सब पॉसिबल है, तो सारे ही फीजिबल सोल्यूशंस हैं, ठीक है। और जो रीजन होता है उसको हम फीजिबल रीजन बुलाते हैं, मतलब जो शेडेड रीजन होता है ना, जब बहुत सारे, अ, इनइक्वेशंस होते हैं उसको फीजिबल रीजन बुलाते हैं, ठीक है। ये दो कॉन्सेप्ट समझा। अब देखो हमारे पास कुछ पैसे हैं, हमारे पास कुछ टाइम है, उसमें हम इतना ये सारे हमको बहुत सारे सोल्यूशन मिलते हैं ना। यूजुअली कैसा होता है कि, अम, ऐसे मानो कुछ ऐसे टाइप का आया तुमको शेडिंग, ठीक है, तो ये जो सारे इसके अंदर, इस जो शेडेड रीजन के अंदर जो पॉइंट्स है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स है, वो सारे इसके फीजिबल सोल्यूशन है, ठीक है, जब तुमने सारे कंडीशंस को बनाया। लेकिन हमको क्या ढूंढना है, हमको ढूंढना है ऐसा सोल्यूशन जो सारे कंडीशंस को सेटिस्फाई भी करेगा और अगर मुझे प्रॉफिट मैक्सिमम करना है तो वो भी करेगा, ठीक है। तो हमको ढूंढना है कि इन सारे पॉइंट्स में से ऐसा क्या है जहां पे हमारा प्रॉफिट मैक्सिमम होगा, ओके। तो अब एक्चुअली हमारे पास एक थियोरम है जिसको हमको प्रूव नहीं करना है, जो समझना है कि जो भी हमको जो मैक्सिमम या मिनिमम चाहिए या फिर ऑप्टिमल सोल्यूशन जो बोलते हैं, वो हमेशा ये कॉर्नर पॉइंट पे ही मिलता है, ठीक है। जो भी यहाँ पे कॉर्नर है ना, उधर ही मिलेंगे। तो तुमको बस यही सारे पॉइंट्स पे चेक करना है कि कहाँ पे मैक्सिमम है और कहाँ पे मिनिमम है। तो जब हम करेंगे ना सम, तब तुमको बेटर समझ में आएगा। तो एनीवे ऑप्टिमल फीजिबल सोल्यूशन क्या होता है, जहां पे पहले तो वो फीजिबल सोल्यूशन होना चाहिए, मतलब सारे कंस्ट्रेंट्स को सेटिस्फाई करना चाहिए, और फिर जहां पे हमको मैक्स वैल्यू मिले या फिर मिनिमम, इन सब में से, ओके। तो अभी एक बार ओवरव्यू में देख लेते हैं हमको क्या-क्या करना है, फिर सम्स करेंगे तब बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करें और उसमें भी कॉर्नर पॉइंट मेथड से सॉल्व कर रहे हैं। और एक मेथड भी होता है आइसो प्रॉफिट या फिर आइसो कॉस्ट मेथड, जो हमको नहीं करना है, ठीक है। Now draw the lines from the constraints and shade the common region. हमको क्या करना है, फर्स्ट चीज जो भी हमारे पास कंस्ट्रेंट्स है वो यूजुअली इनइक्वेशंस होते हैं, तो वो हमने प्रैक्टिस किया है कैसे उसको ड्रॉ करना है। तो पहली चीज स्टेप यही होगी कि तुमको वो ड्रॉ करना है और फिर शेड कर देना है, ठीक है। उसके बाद वो जो भी रीजन, रीजन मिला है उसका तुम कॉर्नर पॉइंट ढूंढो, सारे उसके वर्टाइसेस ढूंढ लो। कभी-कभी डायरेक्टली मिलते हैं, कभी-कभी हमको, अ, उसको ढूंढना भी पड़ता है सॉल्व करके, तो वो मैं बताऊंगी बाद में कि कैसे सॉल्व करके ढूंढना है।
ठीक है, ये सेकंड मेन स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप के बाद हमको क्या करना है, हमको सारी ये जो वर्टाइसेस है उनका वैल्यू हमको ऑब्जेक्टिव फंक्शन में सब्सटीट्यूट करना है और फिर वहाँ पे देखना है कि मैक्सिमम है कहाँ पे और मिनिमम कहाँ पे। जैसे क्वेश्चन में पूछा गया अगर मैक्सिमाइज तो फिर तुमको मैक्सिमम ही ढूंढना है। ओके, I know इतना क्लियर नहीं हुआ होगा अभी, पर सम्स करेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बस ये तीन स्टेप्स को अपने दिमाग में रखो कि ये सब हमको करना है। ओके, पहला सम स्टार्ट करते हैं। So first question is maximize z is equal to 9x plus 13y subject to these two constraints. अब हमेशा हम क्या करेंगे, हम पहले टेबल ही बना देते हैं जिसमें सारे कंस्ट्रेंट्स रखते हैं। तो मैंने पहला वाला इक्वेशन करके लिख दिया two x plus three y is equal to eighteen and two x plus y is equal to ten. अब पहले हम इसमें ढूंढना स्टार्ट करते हैं हमारे पॉइंट्स जिससे हम लाइन को प्लॉट करेंगे। अब ये करने के भी दो तरीके हैं। मैं यहाँ पे पहला मेथड दिखा रही हूँ, सेकंड सॉल्व एग्जाम्पल में दूसरा मेथड दिखाऊँगी। ठीक है, जो दूसरा मेथड है वो टेक्स्ट बुक में यूज्ड है, पर अगर तुमको ये इजियर लगता है तो फिर यही फॉलो करो। ठीक है, कुछ रॉन्ग नहीं है, दोनों मेथड्स करेक्ट है। ओके, इसके लिए मार्क्स नहीं कटेंगे। तो पहले मैं क्या करती हूँ, एक्स का वैल्यू अगर मैंने जीरो रखा इसमें तो वाई का वैल्यू क्या आएगा, ये पूरा जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा eighteen divide by three which is equal to six. तो पॉइंट क्या है, जीरो कॉमा सिक्स। नेक्स्ट अगर मैं अब y को जीरो रखती हूँ तो मुझे x का वैल्यू क्या मिलेगा, eighteen divided by two which is nine. So this is nine comma zero. ठीक है, इसमें साइन क्या है, लेसर देन इक्वल टू। क्या गेस कर सकते हो कौन से साइड पे होगा, ओरिजिन साइड की नॉन ओरिजिन साइड पे? तो उसके लिए इसमें जीरो कॉमा जीरो सब्सटीट्यूट करो। Zero and zero is lesser than equal to eighteen, correct है ना? So this is origin side. Next same procedure, x को जीरो रखा तो y का वैल्यू टेन, y को जीरो रखेंगे तो x का वैल्यू फाइव। तो this is zero comma ten and five comma zero. The inequation is again lesser than equal to type का। इसमें जीरो और जीरो सब्सटीट्यूट करो तो zero is lesser than equal to ten आ रहा है, सो ये वापस ओरिजिन साइड ही है। ओके, now हमको इसको प्लॉट करना है। प्लॉट करने के टाइम पे बहुत जरूरी चीज है, ये बिल्कुल नहीं भूलना है। पहले तो तुम एक्सिस सब स्केल से ही बनाओगे, पेपर पे ही बनाना, बोर्ड में नहीं दिया जाता है ग्राफ पेपर। ठीक है, अ, ऐसा हो रहा है दो सालों से कि वो लोग ग्राफ पेपर नहीं दे रहे हैं। ओके, उसके बाद ये जीरो लिखना जरूरी है, ओ, फिर उसके बाद एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, सारे जो ये पॉइंट्स ही बना रहे हैं वो भी स्केल से ही मार्क करके बनाने, मैंने सब वन सेंटीमीटर का लिया है। उसके अलावा यहाँ स्केल लिखना बहुत जरूरी है, scale is equal to one centimetre is equal to one unit on both axis.
ई आ जाएगा क्योंकि दोनों की बात करें ना, A X I S singular होता है, एक्सिस प्लूरल है। ओके, तो इसके बाद हमें अभी ये सब प्लॉट करना है और फिर उसके बाद उसको शेड करना है। तो मैं एटलीस्ट मैं ऑलरेडी ये सब प्लॉट करके रख चुकी हूँ। तो पहला वाला क्या है, zero comma six. Zero comma six is a point over here. Okay, and next nine comma zero is on the X axis. इसको ज्वाइन कर लेते हैं तो हमें अपना फर्स्ट लाइन मिलेगा। मैं हमेशा सजेस्ट करूँगी लाइन का इक्वेशन भी लिखना। अगर तुमको बहुत मेसी लगता है ना तो क्या करो, यहाँ पे इसको वन नंबर कर दो और यहाँ पे इसको टू, ठीक है। तो फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे तुम वन लिख दो, हो गया ना नीट अभी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ये वाले पार्ट में zero comma ten and next five comma zero. Okay, ये वाली लाइन भी बन गई। अभी इसके बाद हमको शेडिंग करना है, तो दोनों के लिए it is on origin side only, तो ये इसके लिए भी नीचे की तरफ है और यहाँ पे भी ये नीचे की तरफ है। ओके, तो कौन सा रीजन होगा, ये वाला रीजन कट हो चुका है इस लाइन की वजह से और यहाँ पे ये वाला, तो it is only this part. Extremely neat होना चाहिए डायग्राम। हमेशा ये भी रियलाइज करो कि इसका स्केलिंग क्या होना चाहिए, मतलब टू सेंटीमीटर थ्री सेंटीमीटर है तो बड़ा बड़ा मेजरमेंट्स लो, ठीक है, वो प्रॉपरली पेज पे फिट आना चाहिए। ओके, एटलीस्ट मुझे लगता है अराउंड दस से बारह लाइन यूज होनी चाहिए पेज की, उससे ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, फिर भी अजीब लगता है, पर प्रॉपरली स्पेस को यूटिलाइज करो, ठीक है, बनाते वक्त एक्सट्रीमली नीट होना चाहिए। अब हम क्या करते हैं, हम जो, अ, फीजिबल रीजन है उसके पॉइंट्स को लेबल करते हैं। तो इसको ए बुलाती हूँ, ये तो वैसे भी ओ होता है, ओ, फिर ये बी और ये सी। ओके, सो इसके बाद हमको एक लाइन लिखना है, the shaded region, common shaded region O A B C is the feasible region, मतलब इसके अंदर के सारे पॉइंट्स हमारे सोल्यूशन हो सकते हैं। हमको बस ये देखना है कि कहाँ पे हमारा फंक्शन अभी मैक्सिमम है, क्योंकि वो क्वेश्चन में दिया है। अच्छा, अब मुझे बताओ ओ का कोऑर्डिनेट्स क्या होगा, जीरो कॉमा जीरो, ए का क्या होगा जीरो कॉमा सिक्स, सी का क्या होगा फाइव कॉमा जीरो, बी का क्या तुम सही से बता सकते हो?
नहीं ना, मतलब तुम बोलोगे कि हाँ यहाँ पे ये तीन पे जाता है और यहाँ पे ये चार पे जाता है, लेकिन हम कभी भी श्योर नहीं हो सकते कि हमने जो ग्राफ बनाया वो एग्जैक्ट करेक्ट है। क्या हमेशा कोई भी गलती नहीं होगी, ऐसा जरूरी है क्या? नहीं। तो फिर हमको हमेशा इसको मैथ्स वे में ही सॉल्व करना है। तो इस पॉइंट बी को ढूँढने के लिए हमें ये दो लाइंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ेगा, है ना। अगर हमें कभी भी कोई दो लाइंस है और उनके बीच के इंटरसेक्शन पॉइंट को ढूंढना है तो इन दो लाइंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व करने से इसका वैल्यू आएगा। Okay, so to find B, solve one and two. Okay, ये वर्किंग भी हमेशा दिखाना है। तो one equation is two x plus three y is equal to eighteen and two is two x plus y is equal to ten. इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो माइनस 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 ये कट हो गया। This is two y is equal to eight, so I get that y is equal to four. Okay, now you substitute इसमें, so two x plus four is equal to ten, therefore x is equal to three. Answer सही आया, ये कंफर्म करने के लिए अच्छा है, हमारे ग्राफ एकदम परफेक्ट बना है कि ये बी थ्री पे आ रहा है और ये फोर पे आ रहा है इसका वाई वाला। ओके, ग्राफ कंफर्म करने के लिए यूज करना है, सॉल्व करने के लिए नहीं यूज करना है। Okay, so what is our point B? It is three comma four. Okay, now we have got all our points. Now what do we have to do? Now we have to substitute everything in the objective function. तो उसके लिए एक टेबल बना सकते हैं। ओके, इस तरीके से वर्टाइसेस एंड जेड। पहला क्या है हमारा vertex O, which is zero comma zero. Next vertex is A, which is six zero comma six, then B is three comma four. तो ये सब लिख लेते हैं हम। A is equal to zero comma six, B is equal to three comma four and C is equal to five comma zero. Okay, अब क्या करना है, हर एक वैल्यू को इसमें सब्सटीट्यूट करके z का वैल्यू निकालना है। ओके, तो first is z is equal to what, zero plus zero, तो यहाँ पे आंसर आएगा zero. Next it is equal to thirteen into six which is seventy eight. Next it is equal to nine into three, मैं यहाँ पे रफ वर्क करती हूँ। So nine into three plus thirteen into four, तो nine into three is twenty seven plus thirteen into four is fifty two, तो this is seventy nine.
Okay, and next five comma zero इसमें पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, five into nine which is forty five. मैंने इस दोनों ये एक्स और एक्स के बदले ये रखा है, वाई के बदले ये रखा है इसमें, और इस तरीके से सारी वैल्यूज निकाली है। अब इसमें सबसे मैक्सिमम कौन सा है, ये वाला, तो उसके यहाँ लिख सकते हो मैक्स। ओके, खत्म हो गया हमारा question. The maximum value of z is equal to 79 and it occurs at the point B three comma four, that is x is equal to 3 and y is equal to 4। तो हमारा जो एम था x और y ढूँढने का वो सेटिस्फाई हो गया है। Okay, I hope you understood. एक क्विक रिविजन, पहले क्या किया हमने, पहले हमने जो इनइक्वेशंस थे उसके लाइंस बनाए, उसको प्लॉट किया, शेड किया कॉमन रीजन, सारे वर्टाइसेस निकाले, जिस जो नहीं था डायरेक्टली पता उसको हमने साइमल्टेनियसली सॉल्व करके पता लगाया। उसके बाद हमने सारे पॉइंट्स को इसमें लिख दिया वर्टाइसेस को, और इसमें सब्सटीट्यूट कर दिया z में। फिर जहाँ पे भी हमको मैक्सिमम वैल्यू आया वही हमारा आंसर है। ओके, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में we have to minimize z is equal to 5x plus 2y subject to these constraints. पहले सेम वे में मैंने इक्वेशन को लिख दिया है, अब मैं जो दूसरा मेथड है वो सिखा रही हूँ। इसमें पहले क्या करना है, इसको इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखना है। इंटरसेप्ट फॉर्म के लिए क्या करना है कि इस साइड पे 1 होना चाहिए, तो ये जो 10 है उसको दोनों जगह पे डिवाइड कर देना है। तो 5x divided by 10 कितना होगा, x upon 2। ये समझ में आया, मैं 10 को नीचे ले गई हूँ, plus y upon 10 is equal to 1। Okay, next यहाँ पे भी 6 को नीचे ले जाना है, तो ये x upon 6 plus y upon 6 is equal to 1। Okay, अब x intercept वो होता है जो x के नीचे है और y intercept वो है जो 10, अ, y के नीचे है। यहाँ पे दोनों 6 ही है, पर इधर हमेशा 1 ही होना चाहिए, इसके बीच में साइन प्लस ही होना चाहिए, ठीक है। अगर माइनस है इधर साइन तो उसको नीचे ले जाना है। अब देखो इंटरसेप्ट का मतलब क्या होता है कि वो कहाँ पे एक्स एक्सिस को कट करता है या इंटरसेप्ट करता है। तो जो ये 2 है इसका मतलब ये है कि ये लाइन इधर हमको कट करती है एक्स एक्सिस पे, इसका ये इधर कट करेगी और वाई एक्सिस को इधर, ठीक है। एक्चुअली सेम चीज ही है जब हम 0 पुट कर रहे थे, बट ये एक दूसरा तरीका है। अगर तुमको ये इजियर लगता है तो इस तरीके से करो, टेक्स्ट बुक में इसी वे में दिया हुआ है, इसलिए मैंने सोचा मैं दोनों वेज सिखा देती हूँ, जो भी इजी लगता है वो कर सकते हैं। अभी साइन क्या है दोनों जगह पे, ग्रेटर देन इक्वल टू, यहाँ पे 0 और 0 पुट करके देखो, 0 और 0 पुट किया तो 0 is greater than equal to 10, wrong है ये, तो ओरिजिन साइड नहीं है इसमें, नॉन ओरिजिन साइड होगा।
इस वाले में भी zero plus zero is greater than equal to six, wrong है, so this is also non origin side. Okay, now let's start plotting this. तो अगर x is two and y is ten, तो इधर डॉट बनाओ, y is ten पे डॉट बनाओ और इनको ज्वाइन करो। वापस मैंने सब कुछ लिख चुकी हूँ, scale, x axis, y axis, zero, okay, this is one. And next, next line के लिए सिक्स एंड सिक्स, यहाँ पे सिक्स और यहाँ पे सिक्स। हमेशा ये प्लॉट करो ना, उसके पहले तुमको अपने पॉइंट्स पता होने चाहिए। अब कि यहाँ पे हमको क्या बनाना है वो पता होना चाहिए, फिर ही इसको बनाना चाहिए। तो हमेशा पहले ये टेबल बनाओ, फिर उसके हिसाब से ये बनाना। ओके, अब यहाँ पे मुझे पता है अगर मैक्सिमम वैल्यू टेन है तो टेन तक तो होना ही चाहिए मेरे पास, उससे ज्यादा नहीं होगा तो भी चलेगा, पर उतना तो होना ही चाहिए। ओके, अब दोनों ही नॉन ओरिजिन साइड है तो दोनों ही इस तरफ है, ठीक है। तो इस लाइन की वजह से ये वाला पार्ट कट हो जाएगा और इस लाइन की वजह से ये वाला पार्ट कट हो जाएगा। तो बेसिकली जो पार्ट है वो ये है, यहाँ पे नहीं जाना चाहिए। X is greater than zero और y is greater than zero है तो हमेशा सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही रहेगा हमारा सोल्यूशन। अगर ये भी थोड़ा और नीट करना है तो इसको भी स्केल से बना सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे पहला पॉइंट क्या है, ये वाला, दूसरा पॉइंट ये है और तीसरा पॉइंट ये। अब ये अनबाउंडेड है, इसको कोई बाउंड्री नहीं है प्रॉपरली, ठीक है, लेकिन चलता है। हमको यहाँ पे क्या करना है, मिनिमाइज करना है ना, तो मिनिमाइजेशन के लिए अनबाउंडेड रहेगा तो भी चलेगा। तो इनको नेम कर देते हैं। अब सारे वर्टाइसेस ढूंढ लेते हैं। ए तो इज जीरो कॉमा टेन, बी के लिए हमको वापस साइमल्टेनियसली सॉल्व करना पड़ेगा और C is six comma zero. तो to find B we have to solve one and two simultaneously. तो उसके पहले उसको नाम भी देना है। The common, uh, shaded region A B C is the feasible region. Okay, to find B We have to solve 1 and 2. तो that is 5x plus y is equal to 10 and x plus y is equal to 6. तो ये हो गया 4x, ये cut, is equal to 4. So x is equal to 1, substitute करते हैं तो y is equal to 5 मिलेगा। इसमें चेक कर लेते हैं ग्राफ में, देखो ये b एग्जैक्टली आ रहा है 1 पे ही, ओके, एंड ये जो 5 पे आ रहा है, ओके। इस तरीके से यू कैन कंफर्म कि तुम्हारा ग्राफ करेक्ट बना है कि नहीं, ओके। कभी-कभी गलती से हम अलग ही चीजें प्लॉट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप चलो अब सारे वर्टाइसेस लिखते हैं। तो पहले है A 0 comma 10, next B 1 comma 5 and C 6 comma 0। अब इन सबको हम सब्सटीट्यूट करते हैं इस फंक्शन में। हमको यहाँ पे मिनिमम वैल्यू ढूंढना है। ये है 20, 0 into 5 plus 2 into 10, फिर ये है 5 plus 10 which is equal to 15, and next 6 into 5 is 30. Minimum value is that B again. So minimum value is 15 and it occurs at the point B 1 comma 5, that is x is equal to 1 and y is equal to 5. Okay. Next question, last solved example, maximize z and हमारे पास दो इनइक्वेशंस है। वापस मैं इंटरसेप्ट फॉर्म में ही कर रही हूँ, तो यहाँ पे हमको माइनस वन से डिवाइड करना होगा दोनों साइड पे। तो this is x upon minus one, ये बीच में प्लस ही होना चाहिए, वाई अपॉन ये minus one into minus one हो जाएगा ना, तो ये प्लस वन हो जाएगा is equal to one. So x intercept is minus one and y intercept is 1. Next, two x upon two is x upon one plus y upon minus two is equal to 1. So ये 1 एंड ये माइनस टू। साइन क्या है यहाँ पे, ये ग्रेटर देन इक्वल टू है और ये लेसर देन इक्वल टू है। यहाँ पे 0 और 0 पुट करके देखो, 0 minus 0 is greater than equal to minus 1, correct no? So this is origin side. Next, 0 minus 0 is lesser than equal to 2, this is also correct. So this is also origin side. Okay, now I have made this, इस बार मैंने थोड़ा छोटा बना दिया है, तो, अ, बड़ा भी बना सकते हैं, मतलब अगर चाहिए तो ये 1 माइनस 1 ऐसा ही है ना, तो इसको 4 मतलब दो दो का एक भी बना सकते हैं, वो भी ज्यादा बेटर दिखेगा। ठीक है, यहाँ पे इतनी जगह थी तो मैंने इतने में बना दिया है। तो पहले माइनस वन एंड वन है, सो एक्स पे माइनस वन है और वाई पे वन है। क्या होता है जब छोटा बनाते हैं तब शेडिंग करने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है, मतलब इतना क्लियर नहीं दिखता, फिर वो अच्छा नहीं दिखता। Okay, and presentation matters right in the board exam. Now next, x is one and y is minus two. Okay, तो हमारी लाइंस अभी ज्वाइन नहीं हो रही, बट हमको पता है इसको एक्सटेंड करेंगे तो ज्वाइन करेगी। तो मैं काम करती हूँ, इसको इरेज करके वापस इसको लंबा बना देते हैं। यहाँ पे तो ये पॉइंट मान सकते हैं हम। ओके, अभी यहाँ पे पहली वाली लाइन के लिए ओरिजिन साइड है, दूसरी लाइन के लिए भी ओरिजिन साइड ही है, तो दोनों इस तरफ ही आने वाले हैं, तो इसके लिए ऐसा है और इस वाली के लिए भी ऐसा ही है। बट एक चीज ध्यान रखो, x is greater than zero and y is greater than zero, तो ये सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में होना चाहिए, ये सब कुछ डिलीट हो जाएगा। ओके, तो ये जो बीच वाला है काइट शेप का, वो है हमारा फीजिबल रीजन। तो हमें ये रीजन तो मिला है, लेकिन अगर टेक्स्ट बुक में सॉल्व एग्जाम्पल देखेंगे तो ये रीजन नहीं है। क्या है कि टेक्स्ट बुक में ये इक्वेशंस तो दिए हैं, लेकिन जब प्लॉट किया है तब इसको भी greater than equal to type का ही माना है, ठीक है। तो इन लोग ने क्वेश्चन में एक्चुअली लिखा तो ये है, but they are regarding it as इसको ग्रेटर देन इक्वल टू लिया है। तो उस केस में क्या होता है, ये ओरिजिन साइड पे नहीं आएगा, ये उल्टे साइड पे आएगा, तो उसके वजह से वो पूरा इस साइड पे आएगा, ठीक है। मैं छोटा सा उसका डायग्राम बना देती हूँ कैसा होगा। तो हमारे पास जो दो लाइन है वो ऐसा कुछ एक लाइन है और दूसरी लाइन हमारे पास ऐसी है कुछ, ठीक है। अभी फिलहाल जब ये इनइक्वेशन कंसिडर करते हैं तो हमको ये वाला पार्ट मिल रहा है, ओके। लेकिन टेक्स्ट बुक में क्या है कि ये वाला पार्ट नहीं है। टेक्स्ट बुक में ऐसा है कि इसको तो ओरिजिन साइड लिया है करके इसका यही साइड पे शेडिंग है, तो ये करेक्ट है, ये वाली साइन गलत है, तो इस साइड के बदले ये साइड आ रही है, ठीक है। तो इसकी वजह से हमारा रीजन क्या बन जाता है, इट इज दिस पार्ट, ठीक है। अब ये तो चलता ही जाएगा हमेशा के लिए, ये कभी एंड नहीं होगा। और यहाँ पे हमको क्या बोला है, मैक्सिमाइज करने को बोला है, तो यहाँ पे तो कोई बहुत बड़ा नंबर भी हो सकता है ना जिससे और भी ज्यादा मैक्सिमम वैल्यू आए। तो एक्चुअली इसका कोई सोल्यूशन नहीं है हमारे पास, तो इसलिए हम इसके बाद लिखते हैं। लेकिन अगर ये होता सवाल तो फिर इस तरीके से ही सॉल्व करना होता जैसे पहले वाले क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। पर ये मैंने, अ, टेक्स्ट बुक से देखा कि इन लोग ने ये मिस्टेक है, प्रिंटिंग एरर, फर्स्ट एडिशन है ना, तो प्रिंटिंग एरर्स एक्सपेक्टेड है। तो The common feasible region is unbounded, ठीक है, तो अनबाउंडेड एज इन वो उसका कोई बाउंड्री ही नहीं है। सो, कोई भी फाइनाइट वैल्यू नहीं है, मतलब कोई भी गिनने लायक वैल्यू नहीं है, इन्फिनिटी होगा answer of this feasible region. Okay, तो मैं एक्सपेक्ट करूँगी कि तुम लोग जब सॉल्व करो इसको, अगर तुम ऐसे कंसिडर करके कर रहे हो तो फिर ये रीजन के सारे पॉइंट्स निकालो, ये तो है सी को निकाल के फिर इसको सॉल्व करो, या फिर अगर, अ, ये वाला कंसिडर कर रहे हो तो ये वाला डायग्राम बनाओ और फिर एंड में ये लिखो। ओके।